Sophie London के एक अनाथ आश्रम में रहने वाली 10 साल की लड़की होती है। वह अक्सर हमेशा रात को जागती रहती है और अनाथ आश्रम में इधर उधर घूमती रहती है। एक रात को Sophie अपनी खिड़की के बाहर एक बूढ़े जाइंट मैन को देखती है और वो साइज में बहुत बड़ा होता है और वो जाइंट मैन भी Sophie को देख लेता है, इसलिए वह Sophie को पकड़ के अपने दैत्य देश ले जाता है। दैत्य देश जहां पर सभी जाइंट मैन यानी राक्षस रहते हैं और वो बूढ़ा जाइंट मैन Sophie को वापस नहीं जाने देता क्योंकि उसे लगता है कि वह वापस जाके हम सभी राक्षसों के बारे में सबको बता देगी, जिससे सारे लोग हमारे पीछे पड़ जाएंगे। यदि अगर Sophie अकेले वहां से भागने की करती है तो उस दैत्य देश में और नौ बहुत बड़े राक्षस रहते हैं जो इंसानों को खाते हैं, इसलिए Sophie डर के वहां से अकेले नहीं जाती। दरअसल वो बूढ़ा जाइंट मैन सपने पकड़ने का काम करता है और वह सपनों को पकड़ने के बाद सोते हुए बच्चों को अच्छे सपने देता है ताकि उन्हें खुशी मिल सके। वह बूढ़ा जाइंट मैन अपने सपनों की लैब में एक सपना बनाता है और वह उस सपने को सोती हुई Sophie को देता है ताकि Sophie उसके साथ रहने को मजबूर हो जाए। उस सपने में Sophie देखती है कि अगर वह वहां से बाहर गई तो वो बड़े राक्षस उसे मिलकर खा जाएंगे। तभी उन नौ राक्षसों का लीडर बूढ़े जाइंट मैन के घर में घुसता है और उससे अपनी अंगुली पर लगी चोट को ठीक करने के लिए कहता है, लेकिन तभी उन राक्षसों का लीडर वहां पर एक इंसान को सूंघता है और वह कहता है कि तुम्हारे घर में कोई इंसान है क्योंकि उसे इंसान की सुगंध आती है। दरअसल राक्षस इंसानों को सूंघ लेते हैं, लेकिन इधर उधर ढूंढने के बाद भी उसे वहां पर कोई इंसान नहीं मिलता, इसलिए अभी के लिए तो वो उस बूढ़े जाइंट मैन के घर से चला जाता है। और वो बूढ़ा जाइंट मैन Sophie को अपने सपनों की दुनिया में ले जाता है जहां से वो सपने पकड़ता है। लेकिन जैसे ही Sophie और वो बूढ़ा जाइंट मैन अपने घर से बाहर निकलते हैं तभी वो गलती से एक सोते हुए राक्षस को जगा देते हैं और वो राक्षस उस बूढ़े जाइंट मैन के साथ मौज मस्ती करने लगते हैं। दरअसल वो नौ राक्षस उस बूढ़े जाइंट मैन से भी बहुत बड़े होते हैं और वो राक्षस उस बूढ़े जाइंट मैन को टूटे फूटे ट्रक पे बिठा के इधर उधर आपस में टकरा के मजे लेते हैं। तभी एक तूफान आता है और वो सारे राक्षस अपनी गुफा में छिप जाते हैं क्योंकि वो राक्षस पानी में भीगने से डरते होते हैं और ये सारा तमाशा Sophie छुप के देख रही होती है और इस मौके का फायदा उठा के Sophie और वो जाइंट मैन वहां से चले जाते हैं और भागते टाइम पे Sophie का कंबल वहीं पर गिर जाता है और वो कंबल उन राक्षसों के लीडर को मिल जाता है और वो कंफर्म हो जाता है कि ये किसी इंसान का कंबल है। और उस सपनों की दुनिया में Sophie और वो बूढ़ा जाइंट मिलकर अच्छे बुरे सपनों को पकड़ते हैं और Sophie के पूछने पे वो बूढ़ा जाइंट मैन कहता है, मेरा नाम the big friendly giant है, इसलिए Sophie उसे शॉर्ट में BFG कहने लगती है। Sophie और BFG दोनों London शहर में जाते हैं और वहां पर वह सोते हुए बच्चों को अच्छे सपने देते हैं और जब वे दोनों वापस लौट रहे होते हैं तो वह देखते हैं कि वह सारे नौ राक्षस बच्चों को खाने के लिए शहर की तरफ जा रहे हैं। वह चुपके से सोते हुए बच्चों को उठाते हैं और उन्हें खा जाते हैं और तभी BFG को पता चलता है कि Sophie ने अपना कंबल दैत्य देश में ही छोड़ दिया है, इसलिए BFG को डर होता है कि उन नौ राक्षसों को Sophie के बारे में पता चल गया होगा, और वह Sophie के सोने के बाद उसे चुपके से अनाथ आश्रम के बाहर वापस छोड़ देते हैं। और BFG Sophie को समझाते हैं कि, कि तुमसे पहले तुम्हारी तरह एक छोटा लड़का मेरा दोस्त था, वह मेरे साथ ही रहता था, उसे पढ़ना पसंद था और उसी ने मेरे को पढ़ना भी सिखाया। लेकिन उन नौ राक्षसों को उसके बारे में पता चल जाता है और वो उसे पकड़ के खा जाते हैं। इसलिए मैं नहीं चाहता कि वो भी तुम्हारे साथ ऐसा करें, इसलिए तुम्हारा यहीं रहना सेफ है। लेकिन Sophie भी बहुत जिद्दी होती है, वह अपनी बात मनवाने के लिए अनाथ आश्रम की बालकनी से कूद जाती है, इस उम्मीद से कि वह बूढ़ा जाइंट मैन हर बार की तरह इस बार भी आके उसे बचा लेगा, और होता भी ऐसा ही है। और गिरने से पहले वो बूढ़ा जाइंट मैन Sophie को पकड़ लेता है और BFG Sophie के साथ वापस अपने घर दैत्य देश आ जाते हैं। और उनके घर आते ही वह सारे नौ राक्षस BFG के घर में घुस जाते हैं और वो Sophie को ढूंढने लगते हैं, लेकिन बहुत ढूंढने के बाद भी Sophie उन्हें नहीं मिलती और BFG उन्हें आग से डरा के भगा देते हैं। और Sophie को ढूंढने के चक्कर में वो सारे राक्षस BFG के पकड़े हुए सपनों को तोड़ देते हैं। तभी Sophie को BFG के घर में उस इंसान का कमरा मिलता है जो पहले BFG के साथ रहता था, और उस कमरे में उसे इंग्लैंड की रानी विक्टोरिया का चित्र भी मिलता है। इसलिए Sophie और BFG मिलके दोनों एक प्लान बनाते हैं और BFG एक बुरा सपना बनाते हैं जिसमें वो नौ राक्षस मिलके बच्चों को खा जाते हैं और Sophie और BFG दोनों रानी से मिलने आते हैं और इंग्लैंड की सेना उन राक्षसों से लड़ रही है। Sophie और BFG इंग्लैंड में बकिंघम पैलेस जाके सो रही रानी को वह सपना देते हैं। जागने पर रानी अपने स्टाफ के साथ अपने बुरे सपने को डिस्कस करती है और तभी वह Sophie को अपनी खिड़की पर खड़ा हुआ पाती है, जैसा रानी ने एग्जैक्ट सपने में देखा था। और वह Sophie BFG को रानी से मिलाती है और रानी को समझाती है कि बच्चों को खाने वाले राक्षस असली है, इसलिए हमें उन राक्षसों को रोकना चाहिए। और रानी ने अपने स्पेशल गेस्ट BFG के साथ मिलकर ब्रेकफास्ट किया और BFG Sophie के साथ रानी के सैनिकों को अपने दैत्य देश ले गए ताकि वहां पर वो उन राक्षसों को पकड़ सके। BFG अपने घर में Sophie के साथ मिलकर बुरे सपने बनाते हैं ताकि वो उन नौ राक्षसों को दे सके, जिससे रानी के सैनिकों को उन राक्षसों को पकड़ने में आसानी हो। लेकिन BFG सपने देने वाली अपनी जादुई छड़ी को रानी के घर पर ही भूल गए होते हैं, इसलिए Sophie उन सपनों को उठाती है और उन सारे सोते हुए राक्षसों के बीच में चली जाती है। लेकिन तभी उन राक्षसों का लीडर जाग जाता है, इसलिए Sophie उन सपनों की बोतल को तोड़ देती है। लेकिन उन राक्षसों का लीडर बच जाता है क्योंकि वह जाग गया था, इसलिए वो सपने को पकड़ के खत्म कर देता है। जैसे ही वो राक्षसों का लीडर Sophie को खाने वाला होता है तभी रानी के सैनिक उनके ऊपर हमला कर देते हैं और वो सारे राक्षसों को जाल में बांध लेते हैं और उन सारे राक्षसों को हेलीकॉप्टर से समंदर के बीचों बीच एक सुनसान आइलैंड पे ले जाते हैं और वहां पे उन्हें छोड़ देते हैं ताकि वो राक्षस उस आइलैंड से निकल के कहीं ना जा सके और हमेशा के लिए उस आइलैंड पर ही कैद हो जाए। और उन राक्षसों को वहां पर खाने के लिए एक कड़वी सब्जी के बीज दे दिए जाते हैं जो उन राक्षसों को कभी पसंद नहीं थी। और Sophie को रानी की केयर टेकर मेरी गोद ले लेती है और वह रानी के महल में ही रहने लगती है। और जब भी Sophie को अकेलापन फील होता है तब वह BFG से बात कर सकती है। BFG अपने घर दैत्य देश से भी उसकी सारी बातें सुन सकते हैं। और इसी के साथ हमारी Movie ki kahani खत्म हो जाती है।